हेलो एवरीवन, मैं चशोरान EFE academy Jaipur में आप सभी का स्वागत करता हूं पीटीआई स्पेशल हमारे बैच में। देखिए, पिछले वीडियोस में हम कुछ टॉपिक के ऊपर बात कर चुके हैं, तो अगर आपने हमारे वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप जाके देख सकते हैं, लिंक जो है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज नया नए वीडियो में नए टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, यानी कि आपका Sports Training का ये टॉपिक है, यानी कि Periodization, यानी कि अवधिकरण। इसके ऊपर आज हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। देखिए, आज का जो हमारा टॉपिक है, इस वीडियो का टॉपिक है, वो है अपना Periodization, यानी कि आपका अवधिकरण। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है अपना Periodization, यानी कि आपका अवधिकरण या प्रशिक्षण काल। अब ये होता क्या है? देखो यार, कभी ऐसा होता है कि आप चाहते हो कि आपने तीन चार दिन हुए आपको किसी को ट्रेन करते हुए, और आप चाहते हो कि भाई मेरा जो प्लेयर है वो कल अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस दे। ऐसा होता है? ऐसा पॉसिबल नहीं होता है। लेकिन ऐसा जरूर पॉसिबल होता है कि आप चाहते हो कि मेरा जो खिलाड़ी है वो इस टूर्नामेंट के अंदर अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस दे, या किसी पार्टिकुलर टूर्नामेंट के अंदर अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस दे। ठीक है, तो उसी की, उस टूर्नामेंट की, उस टूर्नामेंट में, जिस टूर्नामेंट में आप चाहते हो ना कि मेरा खिलाड़ी अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस दे, उस टूर्नामेंट के लिए प्रिपेयर करने का जो प्रोसेस है उसी को Periodization बोला जाता है। यानी कि प्लेयर को टॉप फॉर्म में लाने का, जिस टाइम, जिस समय आप चाहते हो कि मेरा खिलाड़ी जो है वो अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस दे, उसके हिसाब से तैयारी कराने का जो आपका प्रोसेस है उसी को Periodization कहा जाता है या आपका अवधिकरण कहा जाता है। तो देखते हैं डेफिनेशन की हेल्प से क्या होता है Periodization। The process of preparing the sportsman to give his best performance in a particular competition is called Periodization. अब हिंदी वालों के लिए भी देख लेते हैं। किसी विशेष प्रतियोगिता में खिलाड़ी को अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन देने के लिए तैयार करने की प्रक्रिया को Periodization कहा जाता है या आपका अवधिकरण कहा जाता है। यानी कि जब आप चाहते हो, जिस टूर्नामेंट में आप चाहते हो कि मेरा जो प्लेयर है वो बेस्ट परफॉर्मेंस दे, सपोज करो आपका स्कूल का ही टूर्नामेंट आ गया या फिर नेशनल्स आ गए, आपके स्कूल्स नेशनल आ गए, आप चाहते हो कि अब मेरा जो प्लेयर है या मेरा जो खिलाड़ी है वो स्कूल नेशनल में अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस दे, या फिर मेरा खिलाड़ी जो है नेशनल लेवल में अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस दे। लेकिन देखिए, अगर आपने प्लान नहीं करोगे सिस्टमेटिकली तो क्या होगा, या तो वो अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस उस, वो टूर्नामेंट आने से पहले दे चुका होगा या फिर वो टूर्नामेंट के बाद देगा, लेकिन आपको चाहिए सिर्फ उसी टूर्नामेंट में। तो उसी, उस, वो जो ट्रेनिंग का प्रोसेस है उसको क्या बोला जाता है, Periodization बोला जाता है। तभी यहाँ पे बोला कि किसी विशेष प्रतियोगिता में खिलाड़ी को अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन देने के लिए तैयारी करने की प्रक्रिया को Periodization कहा जाता है या आपका अवधिकरण कहा जाता है। अब इसकी टाइप्स के ऊपर बात करते हैं थोड़ी सी।
अब देखिए तीन पीरियड होते हैं इसके अंदर, कितने पीरियड होते हैं, कितने काल होते हैं? तीन काल होते हैं। Periodization के अंदर तीन काल होते हैं, यानी कि तीन पीरियड्स होते हैं। एक होता है आपका प्रिपेरेटरी पीरियड, यानी कि आपका तैयारी काल, एक होता है आपका कंपटीशन पीरियड, यानी कि आपका प्रतियोगिता काल, और एक होता है आपका ट्रांजिशनल पीरियड, यानी कि आपका संक्रमण काल। कितने होते हैं, कितने होते हैं Periodization में? तीन, तीन काल होते हैं या तीन पीरियड होते हैं। एक होता है आपका प्रिपेरेटरी पीरियड, एक होता है आपका कंपटीशन पीरियड, एक होता है आपका ट्रांजिशनल पीरियड, यानी कि तैयारी काल, प्रतियोगिता काल और आपका संक्रमण काल। ये तीन जो है तीन पीरियड होते हैं। अब इनके अंदर क्या-क्या होता है और किस टाइम पे क्या करना चाहिए हमें ट्रेनिंग में और कौन से काल में कौन सी चीज कराई जाती है ट्रेनिंग के अंदर, उन सब चीजों के ऊपर बात करते हैं। तो सबसे जो पहला है वो है हमारा प्रिपेरेटरी पीरियड, यानी कि हमारा तैयारी काल। अब इसमें क्या होता है और किन चीजों का ध्यान रखना होता है आपको तैयारी काल में या आपके प्रिपेरेटरी काल में, इसके बारे में बात करते हैं। देखिए कभी-कभी यहां से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है आपसे कि इसका सीक्वेंस पूछ लिया जाता है, इसका क्रम पूछ लिया जाता है कि पहले कौन सा आएगा, प्रिपेरेटरी पीरियड आएगा, कंपटीशन पीरियड आएगा या ट्रांजिशनल पीरियड आएगा। ये दोनों तो हम समझ जाते हैं, लेकिन इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं संक्रमण काल में। तो ध्यान रखना कि कभी-कभी इनको क्रम में लगाने के लिए पूछ लिया जाता है कि पहले कौन सा आएगा, बाद में कौन सा आएगा और लास्ट में कौन सा आएगा। इस टाइप का क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है। तो इसका सीक्वेंस जो है आप ध्यान रखना। पहले आपका आता है प्रिपेरेटरी पीरियड, यानी कि तैयारी काल, कंपटीशन पीरियड, प्रतियोगिता काल और आपका ट्रांजिशनल पीरियड। चलिए आगे बात करते हैं अब अपन प्रिपेरेटरी पीरियड के ऊपर, यानी कि अपने तैयारी काल के ऊपर। इसमें क्या होता है और किन चीजों का अपने को ध्यान रखना होता है। देखिए सबसे पहला जो पीरियड था वो था हमारा प्रिपेरेटरी पीरियड। अब इसमें यानी कि तैयारी काल। देखिए तैयारी काल का जो मेन मकसद होता है वो होता है कि उन चीजों को, उन चीजों को डेवलप करना या उन चीजों को तैयार करना जिसके ऊपर क्या है आपका जो गेम है उसकी परफॉर्मेंस डिपेंड है। फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूं कि मेरे को वॉलीबॉल खेलना है, तो वॉलीबॉल के लिए कौन-कौन सी चीजें जरूरी हैं, पहले किन-किन चीजों के ऊपर डिपेंड करता है, जैसे स्ट्रेंथ के ऊपर डिपेंड करता है या इंड्योरेंस के ऊपर डिपेंड करता है, फ्लेक्सिबिलिटी के ऊपर डिपेंड करता है, इन सब चीजों को तैयार किया जाता है। तो जो आपका तैयारी काल है उसका मेन एम यही होता है, उसका मेन एम होता है कि आपने उन चीजों को तैयार करना है इस टाइम के अंदर जिन चीजों के ऊपर आपकी परफॉर्मेंस निर्भर करती है या आपके गेम की परफॉर्मेंस निर्भर करती है, उन चीजों को आपने तैयार करना होता है किसमें, तैयारी काल में। तो इसको एक बार डेफिनेशन से देखते हैं। The main aim of the preparatory period is to develop the various factors on which the performance depends, यानी कि उन चीजों की तैयारी करना जिसके ऊपर आपकी परफॉर्मेंस जो है वो निर्भर करती है या आपके गेम की परफॉर्मेंस निर्भर करती है। फॉर एग्जाम्पल आपकी परफॉर्मेंस स्ट्रेंथ पे डिपेंड करती है, आपकी फ्लेक्सिबिलिटी पे डिपेंड करती है, या आपका इंड्योरेंस स्पोर्ट है तो इंड्योरेंस पे डिपेंड करती है। ये सारी चीजें जो है वो डेवलप की जाती हैं आपके किसमें, तैयारी काल में।
यानी कि आपकी स्ट्रेंथ, इंड्योरेंस, फ्लेक्सिबिलिटी, ये सब चीजें जिनके ऊपर डिपेंड होती है परफॉर्मेंस, उन चीजों की तैयारी की जाती है किसके अंदर, अपने तैयारी काल के अंदर। ये इसका क्या होता है, मेन एम होता है। हिंदी वालों के लिए भी बता देता हूं मैं, प्रारंभिक अवधि का मुख्य उद्देश्य विभिन्न कारकों को विकसित करना है जिन पर प्रदर्शन निर्भर करता है। ठीक है, तो ये डेफिनेशन हो गई आपकी हिंदी में। अब देखिए इसके अंदर तीन फेज होते हैं, तीन चरण होते हैं, यानी कि फेज वन, फेज टू, पहला चरण, दूसरा चरण और तीसरा चरण या फेज थ्री। ठीक है, तो जो पहला फेज होता है ना, पहला फेज, पहले फेज में हम किस चीज की तैयारी करते हैं, ये जो आपका प्रिपेरेटरी पीरियड है, यानी कि आपका जो तैयारी काल है, फिर इसको तीन फेजेस में बांटा गया है, यानी कि तीन चरणों में बांट दिया गया है इसको, पहला चरण, दूसरा चरण और तीसरा चरण। तो पहला जो चरण होता है उसमें हम किस चीज की तैयारी करते हैं, पहले चरण में जो आपके खिलाड़ी का पिछला लेवल था, यानी कि जब उसने ट्रेनिंग छोड़ी थी तो उसका जो पीछे का लेवल था, पिछला लेवल था, उस लेवल को वापस लाने की कोशिश करते हैं। किसमें हम, पहले चरण में, यानी कि जो मेरी पहली ट्रेनिंग में परफॉर्मेंस थी, जो भी मैंने दिया परफॉर्मेंस, उसको वापस वहां तक लाने के लिए किसमें काम करते हैं हम, पहले चरण में ये काम करते हैं। और आप पहले चरण में एक काम और करते हैं हम, वो क्या कि आपकी बॉडी को, आपकी बॉडी को तैयार करते हैं ताकि वो जो है जब आगे और एक्सरसाइजेज वगैरह या फिर आप और ट्रेनिंग करो उनका वो लोड ले पाए। तो इन दो चीजों के ध्यान रखते हैं हम किसमें, पहले चरण में, यानी कि फेज वन में। उसके, उसके बाद में आता है आपका फेज टू, यानी कि दूसरा चरण। दूसरे चरण में हम उन चीजों को डेवलप करते हैं जिसके ऊपर आपकी परफॉर्मेंस जो है वो निर्भर करती है, यानी कि जिसके ऊपर आपकी परफॉर्मेंस डिपेंड करती है। एग्जाम्पल स्ट्रेंथ, स्पीड, इंड्योरेंस, ये सारी चीजें डेवलप करते हैं किसमें, दूसरे चरण में, फेज टू में। फिर जो तीसरा चरण है उसमें हम क्या करते हैं, जो आगे आने वाला अपना काल है यानी कि कंपटीशन पीरियड, उसके लिए प्रिपेयर करते हैं खिलाड़ी को, ताकि उस टाइम वो लोड ले सके प्रॉपरली या प्रॉपरली ट्रेनिंग कर पाए। तो तीसरे फेज में क्या करते हैं हम, जो अपना अगला आने वाला कंपटीशन काल है उसको क्या करते हैं, उसके लिए क्या करते हैं, प्रिपेयर करते हैं अपने खिलाड़ी को। अब इसके अंदर जो आपका तैयारी काल है, इसके अंदर ध्यान रखने वाली चीज क्या है, ध्यान रखने वाली चीज ये है कि इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर जो ट्रेनिंग होती है उसकी वॉल्यूम हाई होती है और उसकी जो इंटेंसिटी है वो क्या होती है, मीडियम। अब वॉल्यूम और इंटेंसिटी ये दोनों चीज मैं आपको पिछले वीडियोस में करवा चुका हूं SPORTS TRAINING वालों में। तो अगर आपने नहीं देखा है, आपको नहीं पता वॉल्यूम क्या होती है, इंटेंसिटी क्या होती है या तीव्रता क्या होती है, ये सब अगर आपको नहीं पता तो आप जाके मेरा पिछला वीडियो देख सकते हैं SPORTS TRAINING के ऊपर, उसमें मैंने क्लियरली एक्सप्लेन कर रखे हैं ये चीजें। लेकिन यहां भी एक बार फिर बता देता हूं आपको थोड़ा सा।
देखिए, जो आपका तैयारी काल है उसके अंदर जो आप ट्रेनिंग करते हो ना, उसकी क्या होती है, वॉल्यूम जो होती है वो हाई होती है और इंटेंसिटी होती है कम। इंटेंसिटी से मैंने आपको पिछले वीडियोस में भी बताया था कि इंटेंसिटी का मतलब है कि आपका प्लेयर जो है कितना एफर्ट डाल रहा है या कितनी स्पीड से वो काम कर रहा है, उसको क्या बोला जाता है, इंटेंसिटी। और आप कितनी देर, टोटल मात्रा कितनी है, टोटल टाइम कितना है आपकी ट्रेनिंग का, उसको कहा जाता है क्या, आपकी ट्रेनिंग वॉल्यूम। तो जो आपका तैयारी काल है इसमें क्या करते हैं हम, वॉल्यूम जो है आपकी, जो ट्रेनिंग की वॉल्यूम है यानी कि ट्रेनिंग की जो मात्रा है टोटल, वो क्या होगी, हाई होगी। इसमें आपको लंबे समय तक ट्रेनिंग करानी है, ना कि बहुत ज्यादा स्पीड से। आपने ज्यादा इंटेंसिटी नहीं रखनी है, ज्यादा स्पीडी वर्कआउट्स नहीं रखने हैं, आपने क्या करना है, लंबे टाइम तक वर्कआउट रखना है, वॉल्यूम को बढ़ाना है, ठीक है। यानी कि आपने मात्रा बढ़ानी है ट्रेनिंग की, इंटेंसिटी नहीं बढ़ानी है इस टाइम के दौरान। किसके दौरान, तैयारी काल के दौरान। तो आपका जो पहला था वो था आपका प्रिपेरेटरी पीरियड यानी कि आपका तैयारी काल। ये समझ में आ गया होगा, नहीं आया तो आप मुझसे मेरे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, आपको आंसर जरूर मिलेगा। तो देखिए फिर से बता देता हूं मैं एक बार, तैयारी काल का जो मेन उद्देश्य होता है वो ये होता है कि उन चीजों को तैयार करना जिसके ऊपर आपकी परफॉर्मेंस जो है वो निर्भर करती है, ठीक है। ये इसका क्या होता है, मेन एम होता है। और इसमें एक ध्यान रखने वाली चीज और क्या होती है कि इसमें जो ट्रेनिंग कराते हैं हम, उसकी हमेशा वॉल्यूम हाई होती है और इंटेंसिटी क्या होती है, मीडियम होती है। यानी कि हम इस, इस काल के दौरान जो ट्रेनिंग है उसमें ज्यादा स्पीड नहीं लेते, ज्यादा स्पीडी वर्कआउट्स नहीं करते हैं, लेकिन क्या करते हैं, उसको वॉल्यूम बढ़ाते हैं। ये दोनों चीजें हमेशा इन्वर्सली होती हैं कि अगर आप वॉल्यूम बढ़ाओगे तो आपको इंटेंसिटी हमेशा कम रखनी पड़ेगी, ठीक है, यानी कि आपको तीव्रता हमेशा कम रखनी पड़ेगी। अगर आप मात्रा बढ़ाओगे तो आपको तीव्रता हमेशा कम रखनी पड़ेगी अपनी ट्रेनिंग में। तो तैयारी काल में जो है आपने मात्रा बढ़ानी है, ना कि आपने क्या बोलना है, इंटेंसिटी बढ़ानी है, यानी कि आपकी तीव्रता नहीं बढ़ानी है, आपने वॉल्यूम वॉल्यूम बढ़ानी है, ठीक है। तो ये थी कुछ ध्यान रखने वाली बातें। जो आपका पहला पीरियड है यानी कि जो पहला काल है आपको उसका बोला जाता है प्रिपेरेटरी पीरियड, तैयारी काल। दूसरे पे ऊपर बात करते हैं यानी कि आपका कंपटीशन पीरियड यानी कि आपका प्रतियोगिता काल। अब जो दूसरा पीरियड होता है ट्रेनिंग के अंदर उसको बोला जाता है कंपटीशन पीरियड या फिर आपका प्रतियोगिता काल। अब प्रतियोगिता काल का जो मेन मकसद होता है वो ये होता है कि प्रतियोगिता काल में हम क्या करते हैं, एक खिलाड़ी को उसकी टॉप फॉर्म में लाते हैं, उसकी जो बेस्ट है, जो बेस्ट दे सकता है उसको टॉप फॉर्म में लाते हैं और उस, उस फॉर्म को फिर क्या करते हैं, लंबे समय तक मेंटेन करने की कोशिश करते हैं। ये एम होता है आपका किसका, प्रतियोगिता काल का। यानी कि इसका मकसद मैंने क्या बताया, इसका मकसद होता है कि आपने खिलाड़ी को उसकी टॉप फॉर्म के अंदर लाके आना, लेके आना है, टॉप फॉर्म में लाना है उसको, और फिर उस टॉप फॉर्म को कुछ समय तक मेंटेन करके रखना है, लंबे समय तक <coughs> सॉरी लंबे समय तक मेंटेन करके चलना है उसको, ठीक है। तो ये क्या होता है, ये इसका एम होता है, यानी कि जो आपका कंपटीशन पीरियड है उसका यही मकसद होता है। चलिए देखते हैं डेफिनेशन के माध्यम से।
The training in the competition period aims at achieving top form. मैंने अभी आपको बताया क्या मकसद होता है किसी खिलाड़ी को उसकी टॉप फॉर्म में लाना and to maintain it for sufficiently long period, और उसको लंबे समय तक बनाए रखना। ये काम किसका, ये, ये क्या है, ये आपके कंपटीशन पीरियड का मेन उद्देश्य होता है। उसके बाद में देखिए हिंदी में देख लेते हैं, प्रतियोगिता अवधि में प्रशिक्षण का उद्देश्य शीर्ष रूप प्राप्त करना और इसे पर्याप्त रूप में लंबी अवधि के लिए बनाए रखना है। ठीक है, तो वही मैंने आपको बताया कि इसका एम यही होता है, कंपटीशन पीरियड का जो मेन एम है वो यही होता है कि आपने क्या करना है, अपने खिलाड़ी को टॉप फॉर्म में लाने की कोशिश करनी है और जब वो टॉप फॉर्म आ जाए तो उसको लंबे समय तक मेंटेन रखने की कोशिश करनी है। यानी कि सीधी सी सीधी सी सिंपल सी लैंग्वेज में बोलो ना कि यार आपको है ना इसमें खिलाड़ी को बढ़िया सी फॉर्म में लाना होता है। फॉर्म तो सुना होगा, न्यूज़ में चलता रहता है क्रिकेट वालों का, यार आज इसकी फॉर्म नहीं आई, आज वीरेंद्र सहवाग फॉर्म में नहीं है, ये सारी चीज़ें चलती रहती हैं। तो इसका मकसद ये यही होता है कि इसको टॉप फॉर्म में लाना है प्लेयर को और उस फॉर्म को मेंटेन करके रखना है लंबे समय तक। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं इसके ऊपर। अब मैंने आपको जो तैयारी काल था उसमें मैंने क्या बताया था कि उसमें जो आप ट्रेनिंग कराओगे उसकी क्या होगी, वॉल्यूम हाई होगी और इंटेंसिटी कम होगी। लेकिन आपका जो कंपटीशन पीरियड है, प्रतियोगिता काल है, इसमें आपकी जो इंटेंसिटी है वो हाई होगी और आपकी जो वॉल्यूम है वो क्या होगी, लो होगी। ठीक है, तीव्रता जो है वो ज्यादा होगी और मात्रा क्या होगी, कम होगी। किसमें, आपकी प्रतियोगिता काल में। जब आप ट्रेनिंग कराओगे तो वो क्या होगी, उस टाइम क्या होगी, आपकी इंटेंसिटी जो हाई हो जाएगी और वॉल्यूम क्या है इसमें लो रहेगी। लेकिन प्रिपरेटरी पीरियड में क्या था, तैयारी काल में क्या था कि वॉल्यूम ज्यादा रहेगी और इंटेंसिटी, तीव्रता जो है वो कम रहेगी। इन चीजों का ध्यान रखना, यहां पे लिखा भी है मैंने क्लियरली। ठीक है, चलिए आगे कुछ पॉइंट्स पे बात करते हैं इसके। अब आगे वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ये जो आपका प्रतियोगिता काल है, इसी के दौरान हम टैक्टिकल ट्रेनिंग शुरू कर देते हैं। कौन सी ट्रेनिंग शुरू कर देते हैं हम? Tactical training. अब इस टैक्टिकल ट्रेनिंग से क्या समझते हो आप? टैक्टिकल ट्रेनिंग का क्या मतलब होता है? देखिए कभी-कभी है ना, हम क्या करते हैं, देखिए आपने भी देखा होगा, आप खेलते भी हो तो क्या करते हो आप, बनाते हो, क्या बनाते हो, प्लानिंग बनाते हो सामने वाली टीम को देखने के बाद या फिर पहले से या फिर गेम के दौरान क्या करते हो आप कि यार ये प्लेयर इनका अच्छा नहीं खेल रहा, इसको टारगेट करके चलेंगे, या फिर इनका ये चीज जो है वो कमजोर है, इसके ऊपर अपन वो करेंगे। तो इन सारी चीजों को क्या बोला जाता है, आपका टैक्टिक्स बोला जाता है। ठीक है, क्या बोला जाता है, टैक्टिक्स बोला जाता है। या फिर आप वीडियोस देखते हो ना पहले, कभी-कभी आप दूसरी टीमों के मैच देखने जाते हो, फिर आप मैच देख के डिसाइड करते हो कि यार इनकी ये चीज अच्छी नहीं है, या ये वाली चीज़ में ये लोग कमज़ोर हैं। फिर क्या करते हो आप, प्लान बनाते हो कि हाँ इस चीज़ का हमने फ़ायदा उठाना है। या फिर आप वीडियोस वगैरह देखते हो जिसके अंदर आप देखते हो कि सामने वाली टीम क्या-क्या गलतियां करती है, फिर आप उनको नोटिस करते हो, फिर आप एक प्लान बनाते हो अपना कि हाँ यार ये वाली जो चीज़ है ना, ये वाली हमने करनी है ताकि इनको हरा सकें, ठीक है। या फिर जब आप मैच के दौरान भी जब आपको क्या बोलते हैं, आप टाइम आउट वगैरह लेते हो, तब भी आप क्या करते हो, तब भी आपके कोच जो है आपको बोलते हैं कि यार इनका ये वाला पॉइंट है ना, ये वाला कमज़ोर है, या ये वाला खिलाड़ी कमज़ोर है, इसको पकड़ के रखो, या फिर इसके ऊपर जो है अपना टारगेट रखो। ये सारी चीज़ें जब हम करते हैं ना, तो इन सारी चीज़ों को क्या बोलते हैं हम, टैक्टिक्स बोलते हैं। और टैक्टिक जो आपकी टैक्टिकल ट्रेनिंग है वो कौन से काल में होती है, वो आपकी हमेशा कंपटीशन यानी कि आपके प्रतियोगिता काल में होगी। याद रखना कि इस टाइम पे जो आपकी टैक्टिकल ट्रेनिंग है वो क्या होगी, बढ़ जाएगी, इसी दौरान दी जाती है। आपकी जो टैक्टिकल ट्रेनिंग है वो आपकी प्रतियोगिता काल में ही कराई जाती है। यानी कि आपको और टैक्टिकल ट्रेनिंग के लिए क्या करना होगा, आपको अपने गेम को अच्छे से समझना होगा, उसके रूल्स रेगुलेशन वगैरह आपको सारा कुछ पता होना चाहिए, तभी जो है आप कुछ चीज़ों का फायदा उठा पाएंगे। तो ये सारी चीज़ें आपकी प्लानिंग वगैरह सामने वाली टीम को लेके जो भी प्लानिंग वगैरह होती हैं वो किसमें होती है, आपकी टैक्टिकल ट्रेनिंग में होती है। तो टैक्टिकल ट्रेनिंग भी आपकी कब दी जाती है, आपकी प्रतियोगिता काल में दी जाती है, यानी कि कंपटीशन पीरियड में करते हैं हम टैक्टिकल ट्रेनिंग। उसके बाद में जो अगला पीरियड, अपना अगला पॉइंट है अपना, वो है साइकोलॉजिकल प्रिपरेशन, यानी कि मनोवैज्ञानिक तैयारी। अब इससे क्या मतलब है, देखिए सीधी सी बात है, आपका प्लेयर जो है कंपटीशन खेलने जा रहा है, एक टूर्नामेंट खेलने जा रहा है, तो उसका जो दिमाग का संतुलन है या उसके जो कुछ क्या करते हो आप, उसको मोटिवेट करके रखते हो, या फिर आप देखते हो कि आपका खिलाड़ी कहीं एंजाइटी का शिकार तो नहीं हो रहा, उसके ऊपर ज़्यादा स्ट्रेस तो नहीं है, ये सारी चीज़ें, इन सारी चीज़ों को भी तैयार करना पड़ता है। आपके माइंड को भी क्या करना पड़ता है, तैयार करना पड़ता है उस टूर्नामेंट में जाने से पहले। तो वो सारी ट्रेनिंग जो आपकी मनोवैज्ञानिक तैयारियां हैं वो भी किसके अंदर होती है, आपके कंपटीशन पीरियड के अंदर ही होती है। इसी टाइम जो साइकोलॉजिस्ट वगैरह होते हैं वो क्या करते हैं, प्लेयर की साइकोलॉजिकल यानी कि मनोवैज्ञानिक तैयारी शुरू कर देते हैं। उसको मोटिवेट करके रखेंगे, उसके सिम्टम्स नोटिस करेंगे कि एंजाइटी तो ज़्यादा नहीं हो रही है, प्लेयर के ऊपर स्ट्रेस में तो नहीं है, ये सारी चीज़ें कैसे कंट्रोल करना है उन चीज़ों को। अगर आपका खिलाड़ी एंजाइटी में आ गया है या फिर घबरा रहा है टूर्नामेंट से, कभी-कभी क्या होता है घबराहट हो जाती है ना अपने को टूर्नामेंट से पहले, यार पता नहीं क्या होगा टूर्नामेंट में, मैं पता नहीं हारूंगा या जीतूंगा, ये सारी चीज़ें हम क्या करते हैं, सोचना शुरू कर देते हैं। फिर उन चीज़ों को कंट्रोल कैसे करना है, उन चीज़ों के ऊपर से कंट्रोल करके फिर उस चीज़ों का फायदा कैसे उठाना है, इन सारी चीज़ों की जो ट्रेनिंग होती है वो किसमें होती है, आपकी साइकोलॉजिकल प्रिपरेशन में होती है। इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, आपका मनोवैज्ञानिक तैयारी या साइकोलॉजिकल प्रिपरेशन।
ये दोनों पॉइंट समझ में आए? उसके बाद तीसरा तीसरा point, more number of competitions, यानी कि प्रतियोगिता की अधिक संख्या। अब इससे क्या समझते हो? तो देखिए जो आपका पहला पीरियड था, जो तैयारी काल था, जब आप तैयारी करवा रहे हो, प्रिपेरेटरी, प्रिपेरेटरी पीरियड में हो, तो उस टाइम क्या करते हैं हम, कॉम्पिटिशन्स नहीं खेलते हैं ज्यादा, प्रैक्टिस मैचेस जो होते हैं ना वो नहीं खेलते, बहुत कम खेलते हैं उस पीरियड में। उस पीरियड में सिर्फ अपना जो मेन फोकस होता है वो इन चीजों के ऊपर होता है कि सपोज करो कि मेरी जो परफॉर्मेंस है वो मेरी स्ट्रेंथ पे डिपेंड करती है, तो हम स्ट्रेंथ को डेवलपमेंट करने की कोशिश करते हैं। तो जो आपका प्रिपरेशन तैयारी काल है उसमें क्या करते हैं हम, उन्हीं चीजों को डेवलप करने की कोशिश करते हैं जिनके ऊपर आपकी जो परफॉर्मेंस जो है वो निर्भर करती है। ठीक है, उसके अंदर हम लोग प्रैक्टिस मैचेस वगैरह या ज्यादा कॉम्पिटिशन्स नहीं खेलते कभी भी प्रिपरेटरी पीरियड में। लेकिन हाँ, कंपटीशन पीरियड में क्या करते हैं, कंपटीशन पीरियड में हम दबा के खेलते हैं, यानी कि जो आपके, यानी कि जो आपके प्रैक्टिस मैचेस वगैरह होते हैं ना, वो क्या करते हैं हम ज्यादा खेलते हैं। कौन से पीरियड में? प्रतियोगिता पीरियड में। अब यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे हम जो प्रैक्टिस मैचेस वगैरह होते हैं, कभी कभार आपने किया भी होगा कि सामने आपके से दूसरे स्कूल की टीम है, आप उसके साथ प्रैक्टिस मैच खेलने जाते हो, वो सारी चीजें क्यों होती हैं? वो आपको कंपटीशन पीरियड यानी कि आने वाले जो मैचेस हैं आपके मेन टूर्नामेंट, उनकी तैयारी के लिए ही होती हैं। तो वो किसके अंदर ज्यादा होती हैं? आपके कंपटीशन पीरियड के अंदर ज्यादा रखी जाती हैं। और अगर इसका मैं बोलूं तो इसका जो सही स्ट्रक्चर होता है ना, वो ये होता है कि आपने पांच सात प्रैक्टिस मैच रखने चाहिए। किसमें से सबसे पहले सबसे कमजोर, थोड़ी सी कमजोर टीम के साथ खेलिए आप, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, फिर उससे डिफिकल्ट, फिर उससे डिफिकल्ट, फिर उससे डिफिकल्ट, ऐसे प्रैक्टिस मैचेस खेलिए। ठीक है, तो ये चीज भी किसके अंदर आती है आपकी कंपटीशन पीरियड के अंदर। चलिए आगे चलते हैं। उसके बाद में आता है आपका ट्रांजिशनल पीरियड यानी कि आपका संक्रमण काल। ये सबसे जरूरी मानता हूं मैं, उन दो से भी जरूरी ये है। ट्रांजिशनल पीरियड का मतलब होता है रेस्ट पीरियड, ये आराम का समय होता है। आपने तैयारी पीरियड में यानी कि प्रिपेरेटरी पीरियड में तैयारी काल में क्या करी, तैयारी करी जम के, उसके बाद कंपटीशन पीरियड में आपका जो लोड था वो और बढ़ गया, आपने उसमें कॉम्पिटिशन्स भी खेले, उसमें आपने मेंटेन भी रखी परफॉर्मेंस, सारा कुछ किया। अब सीधी सी बात है, इतने पीरियड जब आप करके आओगे तो आपकी बॉडी टायर्ड हो जाएगी। तो जो आपका रेस्ट का पीरियड होता है उसको बोला जाता है आपका संक्रमण काल यानी कि आपका ट्रांजिशनल पीरियड। इसमें क्या होता है, ये क्या होता है, आपका रेस्ट पीरियड होता है प्लेयर का। क्या होता है, रेस्ट पीरियड होता है किसी भी प्लेयर का, या आपकी जो साइकिल या पीरियड चलते हैं उसमें जो ट्रांजिशनल पीरियड है उसमें क्या होता है, रेस्ट होता है प्लेयर का। तो चलिए एक बार देख लेते हैं डेफिनेशन से भी। The main aim of the transitional period is to give recovery and relaxation to the sportsman after the hard and strenuous training in the preparatory and competition period.
यानी कि संक्रमण काल में क्या करते हैं हम, जो आपके प्रिपेरेटरी पीरियड को कंपटीशन पीरियड में जो आपकी ट्रेनिंग हुई है उससे थोड़ा सा आराम देने के लिए इसमें क्या करते हैं, प्लेयर को रेस्ट देते हैं। ये और किन चीजों का ध्यान रखते हैं, तो ट्रांजिशनल का या संक्रमण कभी भी आ जाए सामने तो समझ जाना कि ये क्या है, रेस्ट पीरियड है, आराम का समय है इस टाइम। तो देखिए इसके और क्या-क्या पॉइंट है वो उस पर बात कर लेते हैं। देखिए इसकी जो ड्यूरेशन होती है ना हमेशा आपके ट्रांजिशनल पीरियड की या रेस्ट पीरियड की, वो हमेशा चार से छह हफ्ते से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, वो सिर्फ चार या छह हफ्ते की होनी चाहिए। अगर उससे ज्यादा ट्रेनिंग होगी ना आपकी, उससे ज्यादा हो गया आपका रेस्ट, तो फिर क्या होगा कि आपकी जो परफॉर्मेंस है वो कम होनी शुरू हो जाएगी। आपको जो अगला ट्रेनिंग या फिर जो अगला, अगला जो प्रिपरेशन तैयारी काल आएगा उसमें आपको थोड़ी सी ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। तो हमेशा ध्यान रखना कि जो आपका ट्रांजिशनल पीरियड है वो हमेशा चार से छह हफ्ते का होता है, इससे ज्यादा आपने नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद में जो अगला पॉइंट आता है वो आता है आपका लो ट्रेनिंग इंटेंसिटी और लो ट्रेनिंग वॉल्यूम। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मैंने आपको तैयारी काल में भी बताया, तैयारी काल में क्या था, मात्रा ज्यादा थी यानी कि आपकी वॉल्यूम ज्यादा थी और आपकी तीव्रता कम थी यानी कि इंटेंसिटी कम थी। उसके बाद अपन आए कंपटीशन पीरियड में यानी कि प्रतियोगिता काल में। प्रतियोगिता काल में क्या हो रहा था, प्रतियोगिता काल में आपकी जो इंटेंसिटी है यानी कि आपकी तीव्रता जो है वो क्या थी, हाई थी, और जो आपकी मात्रा थी वो कम यानी कि वॉल्यूम लो थी। लेकिन इसके अंदर क्या होता है, सीधी सी बात है, ट्रांजिशनल पीरियड मैंने क्या होता है, रेस्ट का समय है, तो रेस्ट के समय आपको जो आपकी ट्रेनिंग की वॉल्यूम है उसको भी लो रखना पड़ेगा और जो इंटेंसिटी है यानी कि आपकी तीव्रता उसको भी रखना पड़ेगा। आपने तीव्रता और ट्रेनिंग की मात्रा दोनों को ही कम रखना है रेस्ट पीरियड में, ठीक है। तो ये थे आपके तीन पीरियड्स, तीन ट्रेनिंग पीरियड्स, ठीक है। और इनको सीधी सी बात है, इनके अंदर पूछ लिया जाता है, ये भी पूछ लिया जाता है कि आपने भाई आपका रेस्ट पीरियड है यानी ट्रांजिशनल पीरियड है, आपका संक्रमण काल है, उसमें आपकी ट्रेनिंग की वॉल्यूम हाई रहेगी, लो रहेगी या कैसी रहेगी। या फिर पूछ लेगा प्रतियोगिता काल में आपकी जो ट्रेनिंग की वॉल्यूम है, ट्रेनिंग की मात्रा है वो ज्यादा रहेगी या फिर क्या बोलते हैं आपकी तीव्रता ज्यादा रहेगी। तो सीधी सी बात है, प्रतियोगिता काल में तो आपकी तीव्रता ज्यादा रहेगी, इंटेंसिटी हाई रहेगी। तो ये सारी चीजों का ध्यान रखना। और अगर आपको इसमें से कुछ नहीं समझ में आया तो आप हमको हमारे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगले वीडियो में जब आएंगे तो कोई नए नए टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आने वाले वीडियोस के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हो। Thank you so much, have a good day.